Saviour Academy YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं बाबू राम आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास नाइन्थ का बच्चों चैप्टर नंबर वन। तो चैप्टर नंबर वन में जो हम बात कर रहे थे बच्चों, चैप्टर नंबर वन का नाम था हमारे आसपास के पदार्थ। तो बच्चों ये हमारी इस चैप्टर की सेकंड वीडियो है। देखते हैं बच्चों फर्स्ट वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा था। तो बच्चों हमारे आसपास के जो पदार्थ होते हैं, तो सबसे पहले हमने जो डेफिनेशन पढ़ी थी बच्चों, वो पढ़ी थी पदार्थ की। किसकी बच्चों? पदार्थ की या द्रव्य की। मैटर किसे कहते हैं बेटा? बेटा आपके आसपास जितनी भी वस्तुएं हैं जिनमें खुद का वेट होता है और जो स्थान घेरती हैं वो सभी क्या कहलाती हैं आपकी? द्रव्य कहलाती हैं। अर्थात द्रव्य वह होता है जो स्थान घेरता है और जिसमें भार होता है। उसके बाद बच्चों हमने बात करी थी कि द्रव्य की तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। तीनों के बारे में बच्चों हमने पढ़ा था कल कि लास्ट वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि ठोस किसे कहते हैं, द्रव किसे कहते हैं और गैस किसे कहते हैं, और इन तीनों के गुणों के बारे में हमने सीरियल वाइज पढ़ा था। तो बच्चों बात करते हैं आज हम कि इनकी अवस्था परिवर्तन किस प्रकार से होती है। तो बच्चों मान लीजिए आपके पास कोई सॉलिड पदार्थ है और अगर आप उसे गर्म करते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट होता है बच्चों? लिक्विड में, और लिक्विड को गर्म करेंगे तो गैस में। तो बच्चों ध्यान रखें, गर्म करने का मतलब है कि आप उसका टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं। तो अगर आप सॉलिड को गर्म करते हैं तो लिक्विड में कन्वर्ट होता है, लिक्विड को गर्म करते हैं तो गैस में। और इसका अपोजिट बच्चों मान लीजिए आपके पास जल है, तो अगर आप जल को ठंडा करते हैं, टेम्परेचर कम करते हैं तो क्या बन जाता है बच्चों? बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाता है। अगर हम जल को गर्म करते हैं तो क्या कन्वर्ट हो जाता है बच्चों? भाप में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, इसका मतलब बेटो आपको ये सीक्वेंस याद रखना पड़ेगा कि जब हम पदार्थों को गर्म करते हैं तो सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होता है। वहीं जब हम इनको ठंडा करते हैं तो रिवर्स सिस्टम होता है। अगर गैस को ठंडा करते हैं तो क्या कहलाता है? द्रव, और द्रव को ठंडा करते हैं तो क्या बन जाता है? ठोस। तो आइए बच्चों आज हम पढ़ेंगे कि इनकी अवस्था परिवर्तन किस प्रकार से होता है। तो देखते हैं बच्चों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों जो हमने पढ़ा था लास्ट वीडियो में, वो हमने पढ़ा था कि इनके जो भौतिक गुण हैं वो किस प्रकार से होते हैं। तो बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा पदार्थ की अवस्था परिवर्तन। तो पदार्थ की बेटा पानी जो है वो आपकी तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है। ठोस रूप में बर्फ होता है, द्रव में हम पानी होता है, गैस में या गैसीय फॉर्म में क्या होता है? वाष्प, या हम जिसे भाप कह सकते हैं। तो गर्म करने पर बेटा बर्फ पानी में परिवर्तित हो जाती है और पानी वाष्प में, ये आप सभी जानते हैं। तो आइए बच्चों देखते हैं तापमान में परिवर्तन। तो इसमें बेटा फर्स्ट पॉइंट जो है आपका, आप अपनी स्लाइड पर देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूं बच्चों। तो अगर आप अपनी स्लाइड पर देखें तो पहला पॉइंट है बेटा हमारा गलनांक। तो गलनांक का मतलब ही समझ लें, गलनांक का मतलब गलना बेटा, क्या मतलब है इसका? गलने से लिया गया है। तो बेटा जिस टेम्परेचर पर या जिस ताप पर कोई पदार्थ गलना प्रारंभ होता है वो क्या कहलाता है? उसका गलनांक। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि अगर कोई ठोस पदार्थ किसी ताप पर वो द्रव में परिवर्तित होता है तो उस ताप को क्या बोलते हैं, उसका गलनांक। तो इसमें डेफिनेशन में बेटा दो शब्दों का ध्यान रखेंगे, एक तो वायुमंडलीय दाब पर, किस पर बच्चों, वायुमंडलीय दाब पर, और बर्फ का गलनांक आपको याद रखना दो सौ तिहत्तर, two seventy three point one six kelvin, या आप कह सकते हैं बेटा बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है बेटा सेल्सियस पैमाने में, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है बच्चों, तो हमने बताया कि जिस तापमान पर कोई भी पदार्थ या कोई ठोस पदार्थ पिघल कर द्रव अवस्था में कन्वर्ट हो जाता है वो उसका बेटा मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है गलनांक। तो आप गलनांक के लिए बेटा ध्यान रखेंगे, गलने से ही संबंधित है। तो जिस टेम्परेचर पर गलेगा कौन बेटा, सॉलिड, यानी कि आप लोहा गला सकते हैं, प्लास्टिक गला सकते हैं, पानी को तो नहीं गलाएंगे। तो बच्चों जिस टेम्परेचर पर कोई पदार्थ या जिस ताप पर कोई पदार्थ ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है वो टेम्परेचर आपका कहलाता है गलनांक। तो बच्चों आपको याद रखना पड़ेगा यहाँ पर कि बर्फ़ का गलनांक कितना होता है बेटा, सेल्सियस पैमाने पर कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस, और केल्विन पर कितना होता है, टू सेवेंटी थ्री केल्विन या two seventy three point one six kelvin. बेटा डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए दो सौ तिहत्तर जोड़ते हैं। कितना जोड़ते हैं बच्चों, दो सौ तिहत्तर जोड़ते हैं। मान लीजिए बेटा मैंने आपसे कहा दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर और आपको इसको केल्विन में कन्वर्ट करना है, तो केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए इसमें कितना ऐड किया जाएगा बेटा, टू सेवेंटी थ्री। कितना ऐड करेंगे, टू सेवेंटी थ्री। तो कुल मिलाकर कितना हो जाएगा बेटा, टू एटी थ्री। मान लीजिए मैं कहूँ बेटा कि वन डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है तो कितना ऐड करना है, टू सेवेंटी थ्री, तो कितना हो जाएगा, टू सेवेंटी फोर केल्विन। कितना बच्चों, टू सेवेंटी फोर। अगर मैं आपसे कहता हूँ कि फाइव डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट कीजिए तो कितना हो जाएगा, two seventy three plus five is equal to बेटा टू सेवेंटी एट केल्विन। तो यहाँ से आप ये भी याद रखेंगे बेटा कि डिग्री सेल्सियस या डिग्री पैमाने पर और केल्विन पैमाने में जो डिफरेंस होता है वो होता है बेटा टू सेवेंटी थ्री का। कितना होता है बच्चों, टू सेवेंटी थ्री का। तो आइए बच्चों बात करते हैं कि गलन की गुप्त ऊष्मा किसकी बच्चों, गलन की गुप्त ऊष्मा। तो वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे क्या बोलते हैं बेटा, गलन की गुप्त ऊष्मा। देखिए बेटा नाम से स्पष्ट है, गलन मतलब गलाने के लिए, गुप्त मतलब जो छुपी हुई होती है। तो बच्चों किसी भी पदार्थ के एक किलोग्राम को, किसी भी पदार्थ के एक किलोग्राम को उसके गलनांक पर द्रव अवस्था में परिवर्तित करने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे क्या बोलते हैं, गलन की गुप्त ऊर्जा या गलन की गुप्त ऊष्मा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से जो आपको याद रखना है वो आपको ये याद रखना है बेटा कि जीरो डिग्री सेल्सियस बर्फ के कणों की तुलना में जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी के कणों से अधिक ऊर्जा होती है।
तो बच्चों गलन की गुप्त ऊष्मा का मतलब समझ में आया कि अगर किसी पदार्थ को गलाते हैं तो वेट याद रखना है बच्चों आपको कितना, वन के जी। तो एक किलोग्राम पदार्थ को गलाने के लिए उसके गलनांक पर जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है वो गलन की गुप्त ऊष्मा कहलाती है। तो बच्चों नेक्स्ट पॉइंट था हमारा क्वथनांक, मतलब बॉइलिंग पॉइंट। क्वथन बच्चों वर्ड से स्पष्ट है क्वथन, और साथ में जुड़ा है अंक। तो जिस टेम्परेचर पे कोई द्रव क्वथन होता है, क्वथन का मतलब होता है बेटा उबलना। क्या होता है बच्चों? उबलना, बॉईल होना। तो जिस टेम्परेचर पे कोई द्रव उबलना शुरू करता है उसे हम जनरली क्या कह देते हैं बच्चों? क्वथनांक कह देते हैं। क्या कह देते हैं? क्वथनांक। तो वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है क्या कहलाता है उसका? क्वथनांक कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? क्वथनांक। तो बेटा जो जल का क्वथनांक होता है वो कितना होता है? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? Hundred degree Celsius. तो ये बच्चों आपको पॉइंट याद रखना है। अगर आप डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करते हैं तो केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए कितना ऐड करना है बेटा? टू सेवेंटी थ्री, यानी कि दो सौ तिहत्तर, और दो सौ तिहत्तर में वन हंड्रेड ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा बेटा? Three hundred seventy three kelvin, three hundred seventy three kelvin. तो बच्चों ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि जल का क्वथनांक कितना होता है या जल का हिमांक कितना होता है। तो बच्चों नेक्स्ट करें वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। वाष्पीकरण मतलब वाष्प में बदलने के लिए गुप्त ऊष्मा। तो बेटा वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा नाम से ही समझने का प्रयास करें। वाष्पीकरण का मतलब वाष्प में बदलना और गुप्त मतलब छुपी हुई। अगर आप किसी द्रव को वाष्प में कन्वर्ट करते हैं तो उसके लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है वो क्या कहलाती है बच्चों? वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। वेट आपको याद रखना होगा कितना होता है बेटा? वन के जी। तो अगर आप एक किलोग्राम द्रव को, किसको बच्चों? एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक पर वाष्प में बदलने का प्रयास करते हैं तो आपको जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है वो क्या कहलाती है? गलन की गुप्त ऊष्मा। तो बच्चों इस स्लाइड में हमने जाना नंबर वन गलनांक, जिस टेम्परेचर पे कोई पदार्थ गलता है मतलब ठोस द्रव में बदलता है वो क्या कहलाता है? गलनांक। दूसरा था क्वथनांक। क्वथनांक का मतलब बेटा जब कोई द्रव किस में बदलना शुरू करता है? गैस में बदलना शुरू करता है, या जब कोई द्रव उबलना शुरू करता है वो क्या कहलाता है? क्वथनांक। तो यहाँ से दो पॉइंट हमने याद किए बच्चों कि जल का जो क्वथनांक होता है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है और जल का जो हिमांक होता है वो कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस, या आप इसे बर्फ का गलनांक भी कह सकते हैं। तो बच्चों नई स्लाइड के माध्यम से देखते हैं। तो आइए बच्चों नई स्लाइड में हम पढ़ने का प्रयास करेंगे कि जब पानी को उबाला जाता है तो उसके तापमान में वृद्धि नहीं होती है, तापमान 100 डिग्री सेल्सियस तक ही रहता है। तो बच्चों टेम्परेचर क्या होता है कि किसी भी द्रव का जो टेम्परेचर है वो उसके क्वथनांक से अधिक नहीं हो सकता। मान लीजिए बेटा पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है तो आप कितनी ही देर तक उसे गर्म करते रहें, कितनी ही एनर्जी उसमें लगा दें, लेकिन पानी का टेम्परेचर 100 से कभी भी 101 नहीं होगा, ना ही इससे आप कितनी भी देर तक बेटा, चाहे अपना एलपीजी का पूरा सिलेंडर यूज कर दें, लेकिन पानी का टेम्परेचर कभी भी 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होगा। तो बच्चों 100 डिग्री सेल्सियस जब टेम्परेचर नहीं बढ़ता तो क्या होता है? अगर आप 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होने के बाद भी उसे उष्मा देते हैं तो जल किसमें बदलना शुरू हो जाता है बच्चों? वाष्प में बदलना शुरू हो जाता है। किसमें बदलना शुरू हो जाता है? वाष्प में। तो बेटा किसी भी द्रव का जो टेम्परेचर है वो उसके क्वथनांक से ज़्यादा नहीं होता। अतः 100 डिग्री सेल्सियस तापमान पर वाष्प के कणों पर, आप इसे पढ़ सकते हैं बच्चों अच्छे से। तो देखते हैं बच्चों नया जो हेडलाइन है हमने दिया हुआ है उसमें ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैसीय अवस्था। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ठोस को अगर उष्मा देते हैं तो द्रव में कन्वर्ट होता है, द्रव को देते हैं तो किसमें कन्वर्ट होता है बच्चों? गैस में कन्वर्ट होता है। किसमें कन्वर्ट होता है बच्चों? गैस में। और अगर हम गैस को ठंडा करें तो किसमें कन्वर्ट हो जाती है? द्रव में। और द्रव को ठंडा करें तो किसमें हो जाती है? ठोस में। तो यहाँ से बच्चा ये जो टर्म्स हैं आपकी, ये आपको याद रखनी है। ठोस को द्रव में बदलना क्या कहलाता है उसका? गलाना। क्या कहलाता है बच्चों? गलाना। क्या कहलाता है? गलाना कहलाता है बच्चों। और द्रव को गैस में बदलना क्या कहलाता है आपका? वाष्पीकरण कहलाता है बच्चों। क्या कहलाता है? वाष्पीकरण। तो अगर आपसे पूछा जाए वाष्पीकरण क्या होता है तो आप बता देना कि किसी भी द्रव को वाष्प में बदलने की क्रिया वाष्पीकरण कहलाती है, गैस में बदलने की क्रिया। वहीं बेटा हम गैस को अगर ठंडा करते हैं तो वो क्रिया कहलाती है संघनन। ये वर्ड हमें याद रखना पड़ेगा कि संघनन किसे कहते हैं। किसी गैस को ठंडा करने पर या ठंडा करने के लिए या किसी गैस को द्रव में बदलने के लिए या द्रव में बदलने की क्रिया, किसी गैस को द्रव में बदलने की क्रिया संघनन कहलाती है। और द्रव को बर ठोस में बदलने की क्रिया क्या कहलाती है बेटा? जमाना। क्या कहलाती है? जमाना। जमाने का मतलब बेटा इसे बोलते हैं हम हिमीकरण। क्या बोलते हैं? हिमीकरण। ये वर्ड बेटा बर्फ से लिया गया है। हिमीकरण किससे लिया गया है बच्चों? बर्फ से। तो एक बार फिर रिपीट करते हैं, ठोस को द्रव में बदलना मतलब उसका गलना, और द्रव को गैस में बदलना मतलब वाष्पीकरण, और गैस को द्रव में बदलना, ये वर्ड बच्चों आपको याद रखना है कंपलसरी, इसे बोलते हैं संघनन, क्योंकि ये वर्ड कम यूज में आता है, हम इसे ध्यान नहीं रखते हैं। और द्रव को ठोस में बदलना क्या कहलाता है? जमाना मतलब हिमीकरण। क्या कहलाता है बच्चों? हिमीकरण। हिम का मतलब बर्फ और हिमीकरण मतलब बर्फ बनाने की क्रिया। तो नीचे बच्चों एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि ठोस या कपूर अमोनियम क्लोराइड लेके जो भी आप है आप उसे पढ़ सकते हैं। तो दाब परिवर्तन पर प्रभाव बेटा, तो अगर आप तापमान घटाने पर सिलेंडर में गैस को यूज करते हैं तो देखिए बच्चों कोई भी, चलो हम नई स्लाइड के माध्यम से पढ़ेंगे इसे।
तो आइए बच्चों देखते हैं नई स्लाइड में हमने क्या क्या लिखा है। तो ज़्यादा दाब बढ़ाने से गैस के कण क्या हो जाते हैं, नज़दीक हो जाते हैं। मैंने आपको कल बताया था कि मान लीजिए ये बेटा ठोस के पार्टिकल या गैस के पार्टिकल्स हैं दूर दूर होते हैं, तो अगर आप इन्हें ऊपर से प्रेशर डालें तो ये कण बेटा कैसे हो जाएंगे, पास पास हो जाएंगे। कैसे हो जाते हैं, पास पास हो जाते हैं। तो ज़्यादा दाब बढ़ाने से गैस के कण नज़दीक आ जाते हैं। तो सॉलिड जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसे वाष्पित गैस में बदला जा सकता है। बच्चों यहाँ से एक क्वेश्चन और निकल के आता है कि शुष्क बर्फ किसे कहते हैं? कौन सा बेटा? शुष्क बर्फ। तो आप ध्यान रखेंगे बच्चों कि जो आपकी पानी वाली बर्फ होती है वो कैसी होती है, थोड़ी सी गीली होती है, नमी होती है उसमें। लेकिन अगर आप CO2 को जमा लें, किसको बेटा? जी आप बच्चों सही सुन रहे हैं, CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड को अगर आप जमा लेते हैं यानी कि उसे शुष्क अवस्था में या उसे ठोस रूप में प्राप्त कर लेते हैं तो वो क्या कहलाती है, शुष्क बर्फ। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, शुष्क बर्फ किसे कहते हैं बच्चों? ठोस CO2 को शुष्क बर्फ कहते हैं। तो बच्चों थोड़ी देर पहले जो मैं समझा रहा था वो यहीं पर है। ठोस को द्रव में बदलने की क्रिया क्या कहलाती है, गलना कहलाती है। और द्रव को ठोस में बदलने की क्रिया जमना कहलाती है। हिमीनीकरण, ये आपको वर्ड बिल्कुल सिंपल दिए गए हैं। द्रव को गैस में बदलने की क्रिया वाष्पीकरण और गैस को द्रव में बदलने की क्रिया संघनन। तो बच्चों यहाँ पर एक पॉइंट और है स्पेशल, कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जब ठोस को गर्म करते हैं तो वो द्रव में कन्वर्ट नहीं होते, वो सीधे किस में कन्वर्ट हो जाते हैं बच्चों, गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ऐसे पदार्थ जो हैं आपके वो कहलाते हैं ऊर्ध्वपातज पदार्थ। कैसे पदार्थ बेटा? ऊर्ध्वपातज पदार्थ। जो मैं बच्चों ऑडियो में बता रहा हूँ और इसमें लिखा हुआ नहीं है वो भी आपको याद रखना है कि कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो ठोस से सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं और ऐसे पदार्थ आपके कहलाते हैं ऊर्ध्वपातज पदार्थ। तो इसके उदाहरण आपको मिल जाएंगे बच्चों, एक है कपूर और दूसरा जो उदाहरण आपके पास होगा, दूसरा उदाहरण होता है बेटा नौसादर। क्या बोलते हैं? नौसादर, अमोनियम क्लोराइड इसे केमिस्ट्री में बोलते हैं बच्चों। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ऊर्ध्वपातज पदार्थ किसे कहते हैं, तो बेटा ऐसे पदार्थ जो ठोस से डायरेक्ट किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, गैस में, वो कहलाते हैं ऊर्ध्वपातज पदार्थ। और ये क्रिया क्या कहलाती है, ऊर्ध्वपातन। क्या कहलाती है? ऊर्ध्वपातन। उदाहरण मैंने आपको बता दिया ऐसे, एक तो बच्चों कपूर होता है और दूसरा क्या बताया था मैंने, नौसादर होता है। क्या होता है बच्चों? नौसादर होता है। ठीक है बच्चों, वाष्पीकरण हम पहले ही बता चुके हैं और वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं बच्चों। तो वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक, नंबर एक सतह क्षेत्रफल। तो बेटा जितना ज़्यादा एरिया होगा, मान लीजिए आप किसी ऐसे बर्तन में पानी गर्म कर रहे हैं जिसका एरिया कम है, यानी कि जो कम चौड़ा है बच्चों, तो वाष्प कम बनती है। अगर ज़्यादा एरिया होगा तो ज़्यादा बनती है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों मान लीजिए आप किसी बर्तन में पानी गर्म कर रहे हैं और वो बर्तन खुला हुआ है तो वाष्प ज़्यादा बनेंगी। सपोज that आपने आधा बर्तन ढक दिया, आधा बर्तन क्या किया, ढक दिया, तो वाष्प तो उतने ही एरिया से बनेंगी लेकिन कुछ रुक जाएंगी। लेकिन बेटा इसके अपोजिट अगर हम बर्तन का साइज छोटा कर लें तो उससे वाष्प कैसी बनेंगी, कम बनेंगी। तो जैसे जैसे सतह क्षेत्रफल बढ़ता है, एरिया बढ़ेगा, तो वाष्प भी ज़्यादा बनती है। पॉइंट नंबर टू बेटा, तापमान में वृद्धि, टेम्परेचर बढ़ाने पर वाष्पीकरण तेजी से होता है। तो बच्चों वाष्पीकरण तेजी से होता है, ठीक है। आर्द्रता, अगर हवा में आर्द्रता है तो वाष्पीकरण की दर घट जाती है। आर्द्रता बोलते हैं बेटा नमी को। तो मान लीजिए बच्चों आर्द्रता क्या होती है, वायुमंडल में कुछ नमी होती है। जैसे बच्चों सपोज कीजिए कि अभी कुछ समय पहले वर्षा हुई थी, बारिश हुई थी, तो बारिश के कारण कुछ जो जल के कण होते हैं जो वाष्प फॉर्म में होते हैं वो एनवायरनमेंट में रुक जाते हैं और वही कहलाती है आर्द्रता। या सपोज that बेटा आपने मान लीजिए कपड़े धोए और वो सुखाने के लिए रख दिए, तो उनका जो जल है वो कहाँ जाता है बच्चों, वो भी वाष्पीकरण हो जाता है। क्या हो जाता है बच्चों, वाष्पीकरण हो जाता है उसका भी, वो भी धीरे धीरे कहाँ चला जाता है, वायुमंडल में चला जाता है। और वायु की गति आप जानते हैं कि वायु तेज होगी तो कपड़े सूखते में आसानी होती है, अतः वाष्पीकरण तेजी से हो जाता है। तो बच्चों वाष्पीकरण से शीतलता होती है। जी हाँ बच्चों, ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, वाष्पीकरण से शीतलता होती है। तो बच्चों यहाँ से क्वेश्चन निकल के आता है कि वाष्पीकरण से शीतलता क्या होती है, मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा, आप समझिए बच्चों।